laal kila के इतिहास की पंद्रह खास बातें। lalkila सहित भारत की लगभग 26 प्राचीन इमारतों को यूनेस्को ने विश्व विरासत में शामिल किया है। laal kila के बारे में कई तरह की बातें प्रचलित है। कहते हैं कि इतिहास वही लिखता है जो जीतता है या जो शासन करता है। lalkila किसने बनवाया था? यदि यह सवाल भारतीयों से पूछा जाए तो सभी कहेंगे शाहजहां ने या इस्लाम शाह सूरी ने बनवाया था। परंतु क्या ये सच है? हालांकि यह अभी भी शोध का ही विषय है। यहाँ प्रस्तुत है प्रचलित मान्यता और धारणा के संबंध में संक्षिप्त जानकारी। करवाया था। laal kila को एक हिंदू महल साबित करने के लिए आज भी हजारों साक्ष्य मौजूद हैं। यहाँ तक कि laal kila से संबंधित बहुत सारे साक्ष्य पृथ्वीराज रासों में मिलते हैं। सिर्फ इतना ही नहीं, अकबरनामा और अग्निपुराण दोनों ही जगह इस बात के वर्णन है कि महाराज अनंगपाल ने ही एक भव्य और आलीशान delhi का निर्माण करवाया था। शाहजहां से 250 वर्ष पहले तेरह सौ अट्ठानवे ईस्वी में आक्रांता तैमूर ने भी पुरानी delhi का उल्लेख किया हुआ है। laal kila के एक खास महल में सुअर के मुंह वाले चार नल अभी भी लगे हुए हैं। इस्लाम के अनुसार सुआ हराम है। साथ ही किले के एक द्वार पर बाहर हाथी की मूर्ति अंकित है, क्योंकि राजपूत राजा हाथियों के प्रति अपने प्रेम के लिए विख्यात थे। इसी किले में दीवाने खास में केसर कुंड नामक कुंड के फर्श पर कमल पुष्प अंकित है। दीवाने खास और दीवाने आम की मंडप शैली पूरी तरह से नौ सौ चौरासी ईस्वी के अंबर के भीतरी महल आमेर पुराना जयपुर से मिलती है, जो कि राजपुताना शैली में बनी हुई है। आज भी laal kila से कुछ ही गज की दूरी पर बने हुए देवालय हैं, जिनमें से एक लाल जैन मंदिर और दूसरा गौरीशंकर मंदिर है, जो कि शाहजहां से कई शताब्दी पहले राजपूत राजाओं के बनवाए हुए हैं। laal kila के मुख्य द्वार के ऊपर बनी हुई अलमारी या आलिया इस बात का पुख्ता प्रमाण है कि यहाँ पहले गणेश जी की मूर्ति रखी होती थी। पुरानी शैली के हिंदू घरों के मुख्य द्वार के ठीक ऊपर या मंदिरों के द्वार के ऊपर एक छोटा सा आलिया बना होता है, जिसके अंदर गणेश जी की प्रतिमा विराजमान होती है। ग्यारह मार्च सत्रह सौ तिरासी को सिखों ने laal kila में प्रवेश कर दीवान आम पर कब्जा कर लिया था। नगर को मुगल वजीरों ने अपने सिख साथियों को समर्पित कर दिया। उसके बाद इस पर अंग्रेजों ने कब्जा कर।